हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Radhe Radhe Hari बोल। तो यहाँ देखिए मैं चल रही हूँ अपने मंदिर को डीप क्लीन करने और थोड़ी सी सफाई करेंगे। उसके बाद अपने जो मंदिर की भी सफाई करनी है और इनका ड्रेस भी चेंज हो चुका है। तो देख सकते हैं इस बार मैं ड्रेस करने के समय वीडियो नहीं शूट की क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो देख सकते हैं मेरे मंदिर अच्छे से डेकोरेशन हो गए हैं। आर्टिफिशियल जो पत्ते आते हैं मनी प्लांट, उसी से मैंने तो आज के दिन ना हरियाली तीज है तो सावन की हरियाली तीज पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और यहाँ देख सकते हैं मैंने अपने मंदिर को कैसे डेकोरेशन किया है। तो मेरे ठाकुर जी कैसे लग रहे हैं आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। आपका मात्र एक कमेंट ही जो है ज़रिया है आपसे मिलने का, बात करने का। तो मैं इधर से ज़रूर अप्लाई दूँगी। तो यहाँ देखिए मेरे राधा रानी काफ़ी सुंदर लग रहे हैं इस ड्रेस में। तो ये ड्रेस मैंने घर पर ही बनाया खुद से और माला भी जो पहने हुए, कैरी किए हुए हैं, वो मैंने ही बनाया है। तो यहाँ देखिए शिव पार्वती है, इनको भी मैं हरा हरा ड्रेस बनाई क्योंकि सावन का महीना है और भोले बाबा का दिन है। तो माँ दुर्गा को भी मैंने जो है श्रृंगार किया है। हर एक ड्रेस में देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है। और लक्ष्मी नारायण जो छोटे हैं तो उन्हें मैं नहीं बनाई क्योंकि हर कलर जो है ना मार्केट में ड्रेस नहीं मिलता है। तो कितना मतलब क्योंकि मेरे घर में ना काम चल रहा है तो किसी तरह मैं टाइम निकाल कर जो है इनको मैं सारे ड्रेस को एक दिन में तैयार की हूँ। और मात्र एक दिन में सारे लड्डू गोपाल का सेम है, जो बड़े वाले ठाकुर जी उनका ड्रेस से मैच करता है। तो मैं एक दिन में ही सारे तैयारी की हूँ, जितने भी कपड़े पहने हुए मेरे सारे भगवान जी तो घर पर ही खुद से बनाती हूँ क्योंकि मार्केट में जो है ना हर कलर का जो है नहीं रहता है, कभी मिलता ही नहीं है। तो मेरे यहाँ मैं जहाँ से रहती हूँ तो वहाँ सिर्फ जन्माष्टमी में आप चाहेंगे तो सब कुछ मिलेगा और अंदीना चाहे तो उतना नहीं मिलती है, बहुत ही बेचास कभी कभी मिलता है। क्योंकि जो भगवान जी का शॉप है तो बड़े बड़े जो है ना मूर्ति होते हैं ना जैसे मंदिर में, तो वो सारे मंदिर में जितनी भी बड़े मूर्ति रहते हैं उनका जो है ना हर चीज़ मिल जाएगा। और जो छोटे छोटे मूर्ति रहते हैं उनका सामान मिलना बहुत ही पॉसिबल हो जाता है दोस्तों। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ ना, ऐसे तो जितना इनका श्रृंगार का सामान है तो ऑनलाइन से मंगा लेती हूँ, मिल जाता है वहाँ वृंदावन से मैं डायरेक्ट जो है कनेक्ट रहती हूँ, वहाँ से जो है ना जो भी मुझे चाहिए वहाँ मिल जाता है, ऑर्डर कर देती हूँ, मुझे मेरा आ जाता है। तो जो कपड़े की बात रहेगी तो कपड़े तो मैं घर पर बना लेती हूँ, ज़्यादातर जो है घर पर ही बनाती हूँ। और दीपावली में टाइम नहीं रहता है तो दीपावली में जो है मार्केट से लाना पड़ता है, उस समय जो है मिल जाती है, किसी तरह मिल ही जाती है। जो नहीं मिलती है वो घर पर हम बनाते हैं, जैसे चुन्नी हो, हर कलर की आपको मार्केट में चुन्नी नहीं मिलेगी। जो आपको जैसे ड्रेस का मैच करना है तो वो नहीं मिलेगी आपको। कपड़ा लाकर जो नेट के मिलते हैं, फैब्रिक के मिलते हैं, उसका दुपट्टा बना सकते हैं।
तो छोटे वाले कन्हैया जी हैं, राधा रानी हैं तो झूले पर बहुत अच्छे से आ जाते हैं और इनको ही झुलाती हूँ, क्योंकि बड़े वाले ठाकुर जी उनके लिए झूला छोटा पड़ जा रहा है तो मैं उनके जगह पर जो है छोटे वाले राधा रानी उनको झुलाऊँगी और अपने गोपाल जी को झुलाऊँगी। तो देख सकते हैं काफ़ी सुंदर लग रहे हैं, जो राधा रानी की ड्रेस है तो मैच कर रही है। तो थोड़ा सा कपड़ा बच गया था तो इनको साथ में मैचिंग लगा के इनको बना दी हूँ और इनका मैं अलग कपड़ा से बनाई क्योंकि मार्केट जाना नहीं हुआ, ये पहले से जो कपड़े थे उसी कपड़े से मैंने बनाई है तो सेम नहीं बन पाया है, सॉरी। और नेक्स्ट टाइम मैं देखेंगे क्योंकि मेरे घर में काम चल रहा है ना, लगातार छः महीना से जो है ना घर बन रही है तो उसके वजह से टाइम नहीं मिला है। तो मैं मात्र एक दिन पहले जो है सारे ड्रेस को तैयारी की हूँ रात में जग कर और टाइम बिल्कुल नहीं था, फिर भी किसी तरह जो है ना एक दिन में सारी तैयारी की हूँ और आज ही के दिन मैं सारी तैयारी की हूँ मंदिर का। और ठाकुर जी को तो मैं रात में ही अच्छे से इनको ना तैयार कर दी थी, श्रृंगार कर दी थी, क्योंकि दिन में बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा था और इधर उधर काम के चक्कर में जाना पड़ रहा था। मैं ठीक एक दिन पहले जो है सारे चीज़ मैं तैयारी की हूँ। तो ये तैयारी मुझे काफ़ी एक दिन में सब कुछ जो है जल्दीबाजी में करना पड़ गया है। तो ये तैयारी थोड़ा ही है मगर बहुत सुंदर लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं और डेकोरेशन भी काफ़ी अच्छा हुआ है। कम समय नहीं था फिर भी जो है ना अच्छ कोशिश था कि मैं अच्छे से से डेकोरेशन करूँ कम समय में भी और तैयार होने के बाद काफ़ी सुंदर लग रहे हैं मेरे ठाकुर जी और इनका श्रृंगार काफ़ी सुंदर भी लग रहा है। इस ड्रेस में काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। ऐसे ही ब्लू ड्रेस में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं मेरे ठाकुर जी और ग्रीन ड्रेस में भी काफ़ी सुंदर लग रहे हैं।